तो गाइस यहाँ पर देखो राम राम के नारा लग रहे हैं और वहाँ पे आड़ जे अर्चना है और इक अनक भौन चारो तरफ से ही काफी ज़्यादा खुबसूरत लग रहे हैं अच्छे तरीके से अयुद्धा को सजाया गया है कि आज पी-म आने वाले हैं इंडियन प्र प्रॉकाता से आया हूँ अयुद्ध्या यहाँ पर अयुद्ध्या जरनी के लिए और खाजकर दिपोस्व में भाग लेने के लिए और दिपोस्व इस बार काफी आधा बड़ी होने वाली है क्योंकि इस बार दिपोस्व में सत्रा लाग दिये जलाय जा रहे हैं पिछले क के साथ जो भी फेमस फेमस डेशनेशन है सब में इस ब्लॉग में आपको दिखाऊंगा तो फिलाल मैं कनक भौन आया था और यहां से मैं अभी सफर करूंगा हनवान गड़ी का राम जन्भूमी का और जो भी फेमस टूरिस्ट प्लेसेस हैं तो फिलाल इस ब्लॉग को करते है और मैं ब्लॉग मना रहा हूं तो चलता हूं मैं भी खाता हूं कुछ का तो गाइस हम लोग आ गए हैं में रोड पे जहां पर आपको सीधे राम की पैड़ी देखने को मिलेगी यहीं पर ही दिपोस्टा मनाई जाएगी और इस सेड़ आपको हनवान गड़ी देखने को म अब तैनात है क्योंकि आज पी एम आने वाले हैं इंडियन प्राइम मिनिस्टर और उसके बाद ट्यूरिश्टर लोग आई रहे हैं जिसमें फॉरेनर इंटरनेशनल लेबर से भी लोग आ रहे हैं और बहुत जगाओं से बहुत स्टेट्स आ रहें डिफरेंट यहां पर हमारी पूरी टीम बैठी हैं और व्लॉगर का पर हैं हाल रहे हैं और में परें लिब पूंदर से लियुकु तपुरे खुल को Here है वो लोग पहली बार आ रहा है मैं तो पिछले साल आये था फिलाल चलते हैं हनुमान गड़ी के अंदर और यहां पर कुछ सेड़ी चड़ने के बाद हनुमान मंदिर आती है फिलाल अभी फेस्टिबल सीजन चल रहा है यहां पर दिवाली के एक दिन पहले आ गया हुना इस से आप देखो सीधे में ही बजरंग मली है फिलाल लोग यहां पर भख लोग इस लिए नहीं देख पाएंगे और यहां पर देखो दिये से एक दम सजा दी गई अच्छे से जो कि रात में जली गया क्योंकि आज दिपॉस्टर है ना इसकी दिया है यहां पर देखो भजन ह भूमी की तरफ और बीच में ही राजा दसरत महल पड़ेगी वो भी दिखाएंगे अगर फुला होगा फिलाल राम जन भूमी बंद हो जाएगी इसलिए जल्दी से जाना पड़ेगा अधर्वाइस मैं दिखाने ही पाऊंगा और हां आपको अंदर में जाने के पहले ही अब जब यहां पर जाओगे तो यहां पर राजा दसरत जी का महल मिलेगा यानि राम भगवान का घर जो ऐसा है और अभी खुला हुए तो चलते हैं अंदर में और आपको दिखाते हैं मंदिल के अंदर तो यह है राजा दसरत जी का महल यानि राम भगवान के पिता का घर अयुद्धन अरेश राजा दसरत भगान जी का घर और यहाँ पर एक special sheet में आपको दिखाता हूँ यहाँ की दर्वाजा जो है बहुत ही बड़ी है और काफी साल पुरानी है देखो कितनी बड़ी दर्वाजा है यहाँ पर काफी बड़ी है और चलते अंदर में यहाँ पर बैटने के लिए भी बड़ा इस पेस है और मंदिल के अंदर साइद जाना मना है अभी वहाँ पर सटर बंद कर दी गई है और यहाँ पर पूरे दिये ही जलाए जाएंगे तो कि दिवाली के एक दिन पहले तो कुछ ऐसा भी हो है राजा दसरत महल के अंदर का काफी बड़ा है और वहाँ पर महल है साइद उसके अंदर जाने दे रहे यानी हाँ साइद सटर लगा दी गई है लोगों को जाना एलाओ नहीं किया रहे इसलिए लोग यहाँ पर बैठे हुए तो फिलाल कुछ ऐसा भी हो है यहाँ पर तो देखते हैं एक बार ट्राय करते हैं मंदिल के अंदर जाने देगे कि नहीं तो फिलाल चलते हैं अंदर जाना है क्या बंद कर दिया है इसलिए इसलिए ना अच्छा दिया सब जलेगा इसलिए रहा दिया जलेगा जिसके चलते ब यहां जे लोग है और यहां वहां आपको दिखाता हूं दसरत महल फिलाल अभीलाब सत्रा लग तिय hockey जलाने का यहां पर तैयारी किया जा रहा है चाल संकल को धन्यबात कहना चाहूंगा के चलते हिसंहें हमें दसरत्महल के अंदर इंटर करने दिया गया और यहां पर देखो राजा दसरतमहल जी को अच्छे से एकदम सजा दिया गया है और यहां पे पुरे दीयो को सजा चाहिए जा रही है तो फिलाई रहा राजा दसरतभवाण जी के महल का अंदर का कुछ ऐसा व्यूफ और भृष ओ कष़र कर रहा भाई आप देखो इसे चला काफ़ी सुन्दर नगहीं तो न वहां पर ऐसे प्थेत П Peter Na इसमें तेल फिल करने का काम किया जा रहा है, अब ये सारे दिये में तेल भर दी जाएगी, फिलाल ये सब में फिल हो चुकी है, हाँ साम तक हो जाएगा, साम तक तो पूरा हो जाएगा, साथ बज़े के अंदर ही पूरे फिल करने है, तो फिलाल रास्ते में ही जा रहा था औ और बीच रास्ते में ही कनक भौन पड़ा और कनक भौन के अंदर आया तो यहाँ पर देखो दिये से कितने सुन्दर से माई एफेम जैस्री राम बहुत ही अच्छे तरीके से दिये से सजाई गई है और लिखी गई है और जलने के बाद तो काफी खुबसूरत लगेगी फिलाल बीच रास्ते में हमें कनक भौन मिला तो फिलाल कनक भौन के अंदर आ गया हैं और देखते हैं कितनी खुबसूरत मं मिलाल है और काफी लोग यहां पर आये हुए हैं और एक अनग भौन चारों तरफ से ही काफी ज़ादा खुबसूरत लगे यह देखने में यहां पर देखो तो गाईज आगे चलते हैं और भगवान की दर्शन भी करते हैं फिलाल एक अलगी इंवाइर्मेंट आपर और वहाँ पर देखो बंदर भाई साब बैठा हुए तो गाईज यहाँ पर देखो राम राम के नारा लग रहे हैं और वहाँ पर आड़ जे अर्चना है राम राज जब आएगा बोलो भाई तो यहाँ पर पूरे जोड़ से राम राम के नारी लग रहे हैं चले तो फिलाल गाईज हम लोग तो सब कुछ देखने के बाद राम जन भूमी के तरफ गया लेकिन राम जन भूमी बन थी यानि अभी दिपासों के कारण राम जन भूमी को क्लोस कर दिया गया जिसके चलते मैं नहीं दिखा पाया और वैसे भी वहाँ पर मोवाईल जब कर ली जाती आनि वहाँ पर लॉकर रहते हैं वहाँ पर मोवाईल जमा कर ली जाती है जिसके चलते राम जन भूमी को मैं कैमरे में तो नहीं दिखा सकता फिलाल ये था हमार तो आप देख लेना चैनल पे अपडेट आ जाएगी इसलिए चैनल को सब्सक्राइब पर लेना तो मिलते हैं दूसरे ब्लॉग में तब तक के लिए बाई बाई टाटा टेक केर और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना